हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्रिया शारीर का लेक्चर अभी कंटिन्यू चल रहा है। इसके पहले मैंने आपको आ, चार धातु कंप्लीट करा दिए हैं, धातु की क्षय वृद्धि। आज हम तीन धातु और कंप्लीट करने वाले हैं। चलिए शुरू करते हैं। नेक्स्ट धातु हमारी अस्थि धातु। शुरू करने से पहले एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें। चलिए शुरू करते हैं। अस्थि तोद, तो अस्थि धातु के क्षय में क्या मिलता है? अस्थि तोद ओनली, है ना, बाकी सारी अस्थियों की जो प्रॉब्लम है मज्जाशय में मिलता है। केवल याद कर लीजिए, अस्थि में ओनली अस्थि तोद है, बाकी सारी अस्थि की जो प्रॉब्लम है मज्जाशय में मिलता है। क्यों मिलता होगा मज्जाशय में? ये हमारी अस्थि है, इसके अंदर मज्जा भरी है। अगर मज्जा को निकाल दिया जाए, मज्जा का क्षय कर दिया जाए तो अस्थियां कैसी हो जाएंगी? दुर्बल हो जाएंगी। अस्थियों में क्या भर जाएगा? आके वात भर जाएगा, ठीक है। तो अस्थि वाली सारी प्रॉब्लम मज्जाशय में मिलता है। अस्थि तोद और केश लोम नख श्रमश्रु का पतन होना, क्योंकि अस्थि का मल क्या है? यही है। अगर अस्थि का क्षय होगा तो इनका भी क्षय होगा, तो केश लोम नख श्रमश्रु इन सभी का पतन होता है। संधि शैथिल्य बहुत इंपॉर्टेंट है, और कहाँ मिलता है? ये कफ के क्षय में भी मिलता है। देखिए मैंने आपको कफ क्षय जब पढ़ाया था, याद भी करा दिया था कि यहाँ पर कौन सा कफ रहता है, संधियों में श्लेषक कफ रहता है। अगर इस कफ को थोड़ा सा कम कर दिया जाए तो संधियों में फ्लैसिडिटी आ जाती है, शिथिल हो जाती है। और अगर यहाँ पे जो हड्डियां हैं इनको थोड़ा थोड़ा सा स्क्रैप कर दिया जाए, लेखन कर दिया जाए, तो हमारा जो ज्वाइंट है कितना लूज हो जाएगा ना। तो अस्थि क्षय में और कफ क्षय दोनों में हमको संधियों में शिथिलता मिलती है, ठीक है। और वृद्धि में क्या मिलेगा? यही अध्यास्थि अधिदंत, अधिक दंत, है ना, एक्स्ट्रा जो टीथ होता है वो हमको मिलता है। मज्जाशय में अभी मैंने आपको बताया कि ये अस्थि है, इसके अंदर भरी है मज्जा। अगर इस मज्जा का क्षय कर दिया जाए तो अस्थियां कैसी हो जाएंगी? उनको सपोर्ट नहीं मिलेगा तो बहुत वीक हो जाएगी, है ना। तो अस्थियां क्षीण हो जाएंगी और व्यक्ति दुर्बल है। लघु प्रपतनम वात रोगाणी, अस्थियां, व्यक्ति दुर्बल नहीं है, अस्थियां दुर्बल हो जाएंगी, लघु हो जाएंगी। प्रततम वात रोगाणी, आपको क्या लगता है? लगता क्या होता है कि अस्थि वायु का आश्रय है, लेकिन वात रोग जो है अस्थिगत विकारों में नहीं हो रहा, मज्जागत में हो रहा। क्यों हो रहा है? क्योंकि अगर हम मज्जा को निकाल देंगे, मतलब मज्जाशय हो गया, तो मज्जाशय में वायु अस्थियों के अंदर भर जाती है, तो वात रोगों को उत्पन्न करता है। ये दो क्वेश्चन बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछे गए हैं। और देखते हैं सुश्रुत जी ने मज्जाशय में अल्प शुक्रता, आपको क्या लगता है अल्प शुक्रता शुक्र क्षय में होगा? ऐसा नहीं है, है ना। क्लैव्य जो है रस में भी है, शुक्र प्रथम धातु रस, अंतिम धातु शुक्र, दोनों में मिलता है। लेकिन अल्प शुक्रता ओनली जो टर्म है वो मज्जाशय में, क्योंकि मज्जा का क्षय होगा तो उत्तरोत्तर शुक्र धातु का भी निर्माण कम होगा, ठीक है। पर्व भेद, चरक संहिता में अभी यही टॉपिक चल रहा है मेरा करंट में, आ, वहां पे हमने 28 नंबर का चैप्टर शुरू किया था, ठीक है। तो पर्व भेद मतलब यहाँ पे ज्वाइंट्स हैं, तो आपको क्या लगेगा? अस्थियां। देखो आपको क्या लगेगा उस रेफरेंस से मैं इसलिए बार बार बताती हूँ ताकि आपको ये चीजें याद रहें और आप एग्जाम में गलती ना करें, ठीक है। पर मतलब होता है स्मॉल जॉइंट्स, इनमें क्या भरा है? अंदर मज्जा भरा है। अगर मज्जा का क्षय होगा तो ये पर्व कैसे हो जाएंगे? ब्लैंक हो जाएंगे, खाली हो जाएंगे, तो इनमें क्या होगा? पेन होगा, ठीक है ना। तो पर्व भेद अस्थि क्षय में नहीं मिल रहा है, कहाँ मिल रहा है? मज्जा क्षय में मिल रहा है। अस्थि निस्तोद, अस्थि शून्यता, अस्थि सौशर, बताए थे ना, निस्तोद हो, शून्यता हो, अस्थियां क्षीण हो, सारी चीजें मज्जा क्षय में मिलती, केवल तोद वाला जो है अस्थि में मिलता है, ठीक है। और अष्टांग हृदय ने क्या बोला है? सौशर श्रम बोला है, तिमिर दर्शन, श्रम तो उन्होंने रस क्षय में बोला है, तिमिर दर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है अष्टांग हृदय का। और संग्रहणे में तमो दर्शन बोला। अष्टांग हृदय ने एडवांस स्टेज यहीं पर बता दी। हृदय है, नए जमाने के लोग हैं, तो एडवांस स्टेज उन्होंने केवल पहले ही बता दी, मज्जा में बता दी। तो तिमिर दर्शन इन्होंने पहले तमो बताया मज्जा में, लास्ट में तिमिर किया है। वृद्ध बागभट हैं, धीरे धीरे आंखों की रोशनी कम होगी, तो मज्जा में तमो, आगे तिमिर। हृदय नए जमाने के हैं तो तुरंत उन्होंने मज्जा में ही एडवांस स्टेज बता दिए तिमिर, ठीक है, समझ आ गया। अब देखते हैं आ, हाँ, और ये भी चीज है, जब भी मज्जा की प्रॉब्लम आए, मज्जा धातु प्रदोषज विकार आए, तो आप हमेशा देखो होता क्या है, बोन मैरो होता मतलब मज्जा, वहां पे क्या बनता है? रक्त बनता है। रक्त की कमी से क्या होता है? हीमोग्लोबिन होता है। तो जब भी आप मज्जा प्रदोषज विकार पढ़ें, क्षय वृद्धि पढ़ें, तो आपको एनीमिया के लक्षण देने देखने को मिलेंगे, आंखों के सामने अंधेरा मिलेगा। ये कहाँ मिलता है? प्रदोषज विकार में मिलता है। मतलब मेरा कुल मिला के बताने का मतलब इतना है कि यहाँ पर मैं आपको नेत्र का कोई लक्षण पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है ना। तो सर्वांग नेत्र गौरव, नेत्रों के सामने अंधेरा आ जाना मज्जा प्रदोषज विकार में आता है। अगर ये बढ़ गया है, है ना, मज्जा बढ़ गया है, तो आपको नेत्र हैवी हैवी लगेगा और समस्त शरीर व नेत्रों में गौरव, ठीक है। नेक्स्ट एंड लास्ट धातु है शुक्र। तो शुक्र क्षय में क्या होगा? बहुत सिंपल सा है, मेढ में वृषण में वेदना, मैथुन अशक्ति, चिरप्रसे, शुक्र संग, रक्त वृत्ति, तिमिर दर्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, चरक का भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मुख शोष, पांडुता, सदन, ठीक है, पांडु होना, वैसे आप कहाँ पढ़ते हैं पांडु होना? रस प्रदोषज विकार में, कामला होना रक्त प्रदोषज विकार में पढ़ते हैं। लेकिन शुक्र धातु के क्षय में भी हमको पांडु मिलता है। अभी हमने यहाँ पे ऐसा कुछ पढ़ा नहीं है, क्षय वृद्धि में कुछ नहीं पढ़ा, ध्यान दीजिएगा, क्षय वृद्धि में कहीं रस रक्त में पांडु वांडू नहीं आया है, है ना।
वैसे नॉर्मली देखा जाए तो रस में क्या आता है, प्रदूषज विकार में पांडु, रक्त में कामला, लेकिन हम यहाँ पे क्षय और वृद्धि पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे पांडु कामला नहीं आएगा। पांडु कहाँ पर आया है, स्पेशली शुक्र के क्षय में आया है, ठीक है, मुख शोष आया है, और पिपासा भी, पिपासा नहीं आया है ना, शुक्र क्लैव्य, हाँ क्लैव्य दोनों में आता है, शुक्र विसर्ग क्षीण शुक्र से लक्षणम। और क्या है, आगे जाके कंपैरेटिवली हम पढ़ेंगे, क्रिया शारीर में दिया हुआ है कि पिपासा कहाँ कहाँ, मुखम चा परिशुष्यति कहाँ, मुख शोष कहाँ कहाँ, ये सारी चीजें पढ़ेंगे। शुक्र ज्यादा हो जाएगा तो अश्मरी होगा, अति प्रादुर्भाव होगा, अति स्त्री कामता, वृद्ध शुक्र के लक्षण होते हैं। तो ये हमारा फाइनली धातु की क्षय वृद्धि हमने कंप्लीट कर ली है। नेक्स्ट क्लास में हम क्या पढ़ने वाले हैं, आ, मल की क्षय वृद्धि। तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को और शेयर करें वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। Thank you so much.